हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं Pravesh Sharma, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक है प्रथम भाषा का महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ फर्स्ट लैंग्वेज। प्रथम भाषा विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि बालक जब जन्म लेता है तो माता की भाषा को ही सर्वप्रथम सीखता है। इसीलिए माता और मातृभूमि वंदनीय होती है। ये बालक की शिक्षा का आधार होती है। हमारी शिक्षा का कोई भी उद्देश्य क्यों ना हो, उसकी प्राप्ति में प्रथम भाषा का स्थान सर्वोपरि होता है। क्योंकि जब बालक घर से निकलकर विद्यालय की ओर बढ़ता है तब उसे मातृभाषा यानी कि जो मातृभाषा माँ की भाषा है उसी के आधार पर उससे कुछ भी प्रश्न पूछे जाते हैं, उसको कुछ निर्देश दिए जाते हैं, कुछ सिखाया जाता है। वह सब क्या होता है कि प्रथम भाषा ही या कहीं प्रथम भाषा का ही रूप होता है। प्रथम भाषा का ज्ञान जो है विकास के लिए आवश्यक है। प्रथम भाषा के ज्ञान के अभाव में शिक्षा का विकास असंभव है। इसी कारण आज संसार के सभी देशों में प्रथम भाषा के महत्व को समझते हुए, जो प्रथम भाषा है उसी के महत्व को समझते हुए इसी के माध्यम से शिक्षा देने का प्रयोजन बनाया गया है। प्रथम भाषा के महत्व को हम कुछ बिंदुओं के रूप में परिभाषित कर सकते हैं या कहें व्यक्त कर सकते हैं। सबसे पहला इसके अंतर्गत पॉइंट आएगा प्रथम भाषा और छात्रों का शारीरिक विकास, first language and physical development of students. शारीरिक विकास के लिए जितना आवश्यक पौष्टिक भोजन होता है उतना ही आवश्यक पूरी नींद लेना और प्रसन्नचित्त रहना होता है। इस आवश्यकता की पूर्ति में जो है प्रथम भाषा ही सहायक सिद्ध होती है। माताएं शिशुओं को संगीत प्रधान ध्वनियाँ यानी कि लोरियों के उच्चारण द्वारा उन्हें प्रसन्न करती हैं और निद्रामग्न करती हैं। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है, जब बालक छोटा होता है तो उस समय माताएं जब उन्हें सुलाने का प्रयास करती हैं तो मातृभाषा में ही लोरियाँ सुनाती हैं और बालक को निद्रा आ जाती है। इसीलिए प्रथम भाषा को पालने की भाषा भी कहा जाता है। बाल्यकाल में बच्चे अपनी तोतली बोली में बातचीत करते हैं और सभी के मन को प्रसन्न कर देते हैं। प्रथम भाषा के सामान्य अध्ययन के पश्चात जब बच्चे उनके साहित्य के अध्ययन की ओर बढ़ते हैं तब उन्हें सच्चे आनंद की अनुभूति होने लगती है। हम देखते हैं कि कृष्ण भगवान की जो बाल लीलाएं हैं उनका वर्णन किया है सूरदास ने, और जो है उसके बारे में बताया है कि कैसी बोली बोलते हैं और आनंदित करते हैं माता यशोदा और अपने पिता के लिए। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं प्रथम भाषा और छात्रों का बौद्धिक एवं मानसिक विकास, first language and intellectual and mental development of students.
मानसिक एवं बौद्धिक विकास की दृष्टि से भी प्रथम भाषा अपना महत्व रखती है। मानसिक विकास के लिए सबसे पहली आवश्यकता विचार शक्ति का होना है, क्योंकि जब किसी के पास विचार शक्ति है तो वो है अपनी मातृभाषा का जो है अच्छी प्रकार से प्रयोग कर सकता है। और विचार तथा भाषा का अटूट संबंध तो है ही, विचार भाषा को जन्म देते हैं और भाषा विचारों को जन्म देती है। जिस व्यक्ति के पास जितनी सशक्त भाषा होगी उतनी ही सशक्त उसकी विचार शक्ति होगी। विचार शक्ति के अभाव में मानसिक विकास असंभव होता है। गांधी जी ने कहा है कि मानसिक विकास के लिए भाषा को जितना आवश्यक माना गया है और उतना ही आवश्यक माना गया है जितना शिशु के लिए विकास के लिए, शिशु के शारीरिक विकास के लिए माता का दूध आवश्यक माना गया है। रायबर्न अपने शब्दों में लिखते हैं, मातृभाषा की शिक्षा महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रथम भाषा शिक्षण पर हमारे विद्यार्थियों का बौद्धिक विकास निर्भर है। बौद्धिक जीवन का विकास ज्ञान में वृद्धि, आत्माभिव्यक्ति की क्षमता का विकास, सृजनात्मक एवं उत्पादन क्षमता का विकास करता है। वस्तुतः प्रथम भाषा के माध्यम से वह अपने साहित्य, अन्य भाषाओं और समस्त ज्ञान विज्ञान एवं विषयों को समझने में समर्थ होता है। इस प्रकार प्रथम भाषा हमारा मानसिक एवं बौद्धिक विकास करती है। इसी के साथ हम थर्ड पॉइंट देख रहे हैं, प्रथम भाषा और छात्रों का भावात्मक विकास, first language and effective development of students. बच्चे प्रथम भाषा को मातृ माता और मातृभूमि के समान बड़ी श्रद्धा की दृष्टि से देखते हैं। यही कारण है कि एक जो है प्रथम भाषा भाषी व्यक्तियों में आपस में प्रेम रहता है, वे एक दूसरे में सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार रखते हैं, बड़ों का अभिवादन तथा छोटों को प्यार करते हैं और एक दूसरे की सहायता करते हैं। एक भाषा भाषी व्यक्तियों के बीच जो सद्भावना रहती है उस वैसी सद्भावना अन्य भाषा भाषी लोगों में नहीं रह पाती है, क्योंकि वे एक दूसरे की बातों को नहीं समझ पाते हैं। इसीलिए कलराज महोदय लिखते हैं कि प्रथम भाषा मनुष्य के हृदय की धड़कन की भाषा है। और रायबर्न महोदय लिखते हैं कि प्रथम भाषा एक ओर तो ज्ञान, प्रसन्नता एवं आनंद का स्रोत है, भावनाओं और रुचियों की पथ प्रदर्शक है, तो दूसरी ओर ईश्वर प्रदत्त सर्वश्रेष्ठ शक्ति के प्रयोग का साधन है। अतः प्रथम भाषा भावात्मक विकास तथा एकता उत्पन्न एवं विकसित करने में सहायता करती है। इसी के साथ हम देख रहे हैं fourth point, first language and cultural development of students, प्रथम भाषा एवं छात्रों का सांस्कृतिक विकास। प्रत्येक बालक का अपनी जो है प्रथम भाषा तथा उसके साहित्य में विशेष लगाव होता है और उसकी संस्कृति से भी विशेष लगाव होता है। साहित्य समाज का दर्पण होता है और संस्कृति समाज का ही एक अंग है। प्रथम भाषा में लिखित साहित्य वास्तव में जातीय, संस्कृति, सभ्यता और रीति रिवाजों का प्रतिनिधित्व करता है। प्रथम भाषा में हमारी संस्कृति का इतिहास निहित रहता है। उसके पश्चात हम अपने विचार, अपने कहें परिवार, जाति, देश और समभाषा भाषियों से एक सूत्र में बंध जाते हैं।
जाकिर हुसैन की रिपोर्ट में लिखा गया है कि प्रथम भाषा को बालकों को अपने पूर्वजों के विचारों, भावों तथा महत्वाकांक्षाओं की समृद्ध थाती से परिचित कराने का सर्वोत्तम साधन है। वास्तव में मनुष्य के सांस्कृतिक विकास के दो मूल आधार हैं, एक लोक जीवन और दूसरे उसकी प्रथम भाषा का साहित्य। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं, प्रथम भाषा और छात्रों का सामाजिक विकास। प्रथम भाषा बालक को सामाजिक स्वरूप प्रदान करती है। बालक प्रथम भाषा में ही बोलना, लिखना, तर्क करना, भाषण देना आदि सीखता है। वह अपने विचारों एवं भावों की अभिव्यक्ति जितनी प्रभावोत्पादकता के साथ करेगा, समाज में उसकी स्थिति उतनी ही दृढ़ होगी। मनुष्य को समाज के रूप में संगठित और विकसित करने का सर्वोत्तम श्रेय प्रथम भाषा को ही है। कोठारी आयोग ने कई राष्ट्रीय लक्ष्यों में से एक लक्ष्य सामाजिक एकता प्राप्त करना भी बताया है। प्रथम भाषा के सफल शिक्षण में सामाजिक एकता को प्राप्त किया जा सकता है। विचारों में प्रवणता, विचार विनिमय और संपर्क से जो है आती है। विचार विनिमय का सबसे अच्छा साधन प्रथम भाषा ही हो सकती है। इस प्रकार भाषा सामाजिक एकता में सहायक है। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं प्रथम भाषा और छात्रों का नैतिक एवं चारित्रिक विकास, first language and moral and character development of students. हम इसे अच्छी प्रकार से जानते हैं कि चरित्र बहुत बड़ा कहें बहुत बड़ी चीज़ है, चरित्र को बनाना और नैतिकता को लाना। इससे जीवन अच्छा बनता है। ये हम सभी भली भांति प्रकार जानते हैं कि बच्चों पर प्रारंभिक जीवन में के पड़े संस्कार एवं विचार अमिट छाप छोड़ते हैं और वे ही उसके चरित्र का निर्माण करते हैं। बच्चों के नैतिक विकास में परिवार एवं उसके सदस्यों का विशेष हाथ रहता है। यदि माताएँ बच्चों को रोचक और नैतिक कहानियाँ सुनाती हैं तो आगे चलकर बच्चे प्रथम भाषा की पुस्तकों में भी इसी प्रकार की कहानियाँ, नाटक, लेख और कविताएँ पढ़ते हैं। यदि घर के सदस्य उन्हें अच्छे कैरेक्टर के बारे में नहीं बताते हैं और जैसा व्यवहार करते हैं, बालक भी वैसा ही सीखते हैं। प्रथम भाषा के माध्यम से हम सामाजिक जीवन की परंपराओं, रीति रिवाजों, आचार तथा मानवीय संबंधों का ज्ञान प्राप्त करते हैं, जिसका प्रभाव बालक के चरित्र पर अवश्य पड़ता है। इस प्रकार प्रथम भाषा और उसके साहित्य के अध्ययन से छात्रों का चारित्रिक एवं नैतिक विकास होता है। और ये कहा भी गया है कि धन आता है, चला जाता है और नष्ट हो जाने पर फिर आ जाता है, लेकिन चरित्र जब एक बार नष्ट हो जाता है तो वह फिर से लौट कर नहीं आता है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट में है, प्रथम भाषा शिक्षा प्रदान करने का सर्वोत्तम साधन। प्रथम भाषा विचार विनिमय का सर्वोत्तम साधन है, इसीलिए शिक्षा प्रदान करने का भी सर्वोत्तम साधन है। अतएव अन्य विषयों की भांति एक विषय मात्र नहीं है, वरन एक आधारभूत साधन है जिसके अध्ययन एवं अध्यापन पर संपूर्ण शिक्षा अवलंबित है। सैमसन महोदय के अनुसार स्पष्ट शब्दों में ये साधारण अर्थ में अंग्रेजी यानी कि प्रथम भाषा कहें, अंग्रेजी भी हो सकती है, हिंदी भी हो सकती है, शिक्षण विषय है, विषय है ही नहीं। तो यहाँ पर अंग्रेजी की बात कही है कि स्पष्ट शब्दों में एक साधारण अर्थ में अंग्रेजी प्रथम भाषा शिक्षण विषय नहीं है या फिर है ही नहीं, वह तो स्कूली जीवन का आधार है। इसे शिक्षण विषय कहने की अपेक्षा जीवन का अनिवार्य आधार ही कहना चाहिए। वस्तुतः मातृभाषा का महत्व इसके एक आधारभूत विषय के रूप में तो है ही, लेकिन शिक्षा के माध्यम में ही इसका महत्व बहुत अधिक है। प्रथम भाषा के माध्यम के प्रश्न पर एनी बेसेंट ने लिखा था, प्रथम भाषा द्वारा शिक्षा के अभाव में भारत को निश्चय ही विश्व के अन्य देशों में अत्यंत अज्ञानी बना दिया है। यानी कि हमें अपनी भाषा का जो है हमेशा सम्मान करना चाहिए। रविंद्रनाथ टैगोर 1905 ने कहा था कि जब तक प्रथम भाषा को उच्च शिक्षा का माध्यम नहीं बनाया जाएगा तब तक पाठ्य पुस्तकें कैसे लिखी जाएंगी, नई शब्दावली कैसे बनेगी। भाषा का विकास उसके प्रयोग से होता है, अगर प्रयोग करना ही बंद कर दिया जाए तो वह लुप्त प्राय होने ही लगती है। नेक्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं प्रथम भाषा अभिव्यक्ति का माध्यम। संकुचित अर्थ में प्रथम भाषा कही जाने वाली भाषा को बच्चा जन्म के कुछ दिन पश्चात ही सीखने लगता है और जैसे जैसे उसके अंग और प्रत्यंग सुदृढ़ होते हैं और जो है उसकी इन ज्ञानेंद्रियाँ क्रियाशील होती हैं, तैसे तैसे वह स्वर यंत्र द्वारा अपने माता पिता, भाई बहन तथा संपर्क में आने वाले अन्य व्यक्तियों की भाषा का अनुकरण करने के सीख लेता है। आवृत्ति द्वारा उसका ये भाषा ज्ञान स्पष्ट एवं सुदृढ़ हो जाता है। माता और मातृभूमि के समान इस भाषा पर बच्चे का जन्म सिद्ध अधिकार होता है। प्रथम भाषा के माध्यम से ही उसका सामाजिकरण होता है तथा वह अपने समाज में सभ्यता एवं संस्कृति से परिचित होता है। बच्चे के विचार उसकी प्रथम भाषा में उठते और पनपते और समाप्त होते हैं, अतः वह आसानी से सीख लेता है और उसमें अधिक ज्ञान ग्रहण करता है। नेक्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं प्रथम भाषा के साहित्य के अध्ययन से आनंद की प्राप्ति। प्रथम भाषा का जब अध्ययन करता है बालक तो उसे आनंद की प्राप्ति होती है और खेल खेल में बहुत कुछ सीख भी लेता है। नेक्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं इस संबंध में राय रायबर्न महोदय का जो रायबर्न महोदय ने लिखा है कि प्रथम भाषा एक साथ ही एक उपकरण, औज़ार, आनंद, प्रसन्नता एवं ज्ञान का स्रोत, रुचियों एवं अनुभूतियों की निर्देशक और विधाता द्वारा मनुष्य को दी हुई उस सर्वोत्तम शक्ति के प्रयोग का साधन है, जिसके आधार पर हम उसके निकटतम पहुँच सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में हम देख रहे हैं, प्रथम भाषा और छात्रों में आदर्श नागरिकता के गुणों का विकास। प्रथम भाषा के द्वारा ही आदर्श नागरिकता के गुणों का छात्रों में विकास होता है। इस संबंध में माइकल वेस्ट ने लिखा है कि भाषा ही वह तत्व है जिसमें हमारी आत्मा का गठन होता है। भाषा का महत्व केवल बौद्धिक विकास में नहीं है, अपितु चारित्रिक विकास में भी है, जिसके फलस्वरूप देश का प्रत्येक नागरिक अच्छे गुणों से युक्त हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रथम भाषा और छात्रों की सर्जनात्मक क्षमता का विकास। प्रथम भाषा पर धीरे धीरे अधिकार कर लेने के पश्चात प्रथम भाषा के साहित्य में पर्याप्त प्रेरणा प्राप्त कर लेने के पश्चात छात्र प्रथम भाषा में अपनी इस क्षमता के आधार पर कविताएँ, कहानियाँ, उपन्यास, लघु क्रियाएँ, कथाएँ एवं लेख आदि लिखने लगते हैं। इस प्रकार आत्माभिव्यक्ति का अवसर मिलने से छात्रों की सर्जनात्मक प्रतिभा का विकास होता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रथम भाषा और ज्ञान का प्रसारण एवं संरक्षण। संचित ज्ञान एवं उपलब्धियों की जानकारी तथा उसके प्रसारण एवं संरक्षण में प्रथम भाषा का विशेष महत्व है। प्रथम भाषा के शिक्षण से जहाँ ज्ञान एवं उपलब्धियों का पीढ़ी दर पीढ़ी प्रसार होगा, वहीं आगामी पीढ़ियों के लिए उसके संचय और संरक्षण में भी सहायता मिलती है। प्रथम भाषा का सभी विषयों एवं सभी प्रकार के ज्ञान विज्ञान का माध्यम अथवा कहें वाहक होने के कारण इसके शिक्षण की आवश्यकता एवं महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। इसीलिए प्रथम भाषा को सभी ज्ञान विज्ञान एवं सभी प्रकार की शिक्षा का आधार माना गया है। आज की इस वीडियो में हमने देखा प्रथम भाषा या कहें बच्चे की जो प्रथम भाषा है उसका महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ फर्स्ट लैंग्वेज। आज के लिए इतना ही।
धन्यवाद।
धन्यवाद।